जय हिंद साथियों, नमस्कार, आपका स्वागत है YouTube channel ITI campus interview में। केंपस प्लेसमेंट नोटिफिकेशन कॉलेज द्वारा जारी कर दिया गया है। Honda car Indian private limited company द्वारा केंपस प्लेसमेंट का आयोजन किया जा रहा है, यानी कार मैन्युफैक्चरिंग है और राजस्थान के अंदर इसका प्लांट देखने को मिल जाएगा टप्पूखेड़ा के अंदर। दो साल के लिए आपका सिलेक्शन किया जाना है। उसके बाद आपका एक सिटी एग्जाम की तरह ही एक एग्जाम लिया जाता है, अगर वो क्लियर करते हो तो आपको कंपनी परमानेंट डायरेक्ट करती है। इसके अंदर आपको मैं बताना चाहूँगा, दसवीं के बाद आपने आईटीआई कर रखी है वो स्टूडेंट केंपस प्लेसमेंट के लिए योग्य रहेंगे। आयु सीमा अठारह से लेकर चौबीस वर्ष के बीच होनी चाहिए। सैलरी स्ट्रक्चर आपकी रहेगी वो आठ घंटे की ड्यूटी की सैलरी चौबीस हज़ार दो सौ चौबीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ रहने वाली है, ठीक है। जो भी स्टूडेंट पार्टिसिपेट करेगा वीडियो को पूरा वॉच करेगा, वीडियो को एक बार शेयर करना ना भूलें। आपको पता होगा इस यूट्यूब चैनल पे प्रतिदिन तीन से चार वीडियो अपलोड की जाती है। जॉब के नाम पे कहीं भी पैसा नहीं देना है और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने का भी कोई पैसा नहीं देना है। दसवीं बारहवीं IT diploma graduation, चाहे गवर्नमेंट सेक्टर से वैकेंसीज हो चाहे प्राइवेट सेक्टर से वैकेंसी हो, नोटिफिकेशन वेरीफाई होती है, यूट्यूब चैनल पे वीडियो अपलोड की जाती है। और हर युवा साथियों के लिए रोजगार से संबंधित जानकारी के लिए यूट्यूब चैनल पूरी तरह से डेडिकेट कर रखा है। तो चलिए ले चलते हैं उनकी वेबसाइट, देखते हैं कंपनी का पूरा जानकारी। तो फ्रेंड करना कुछ नहीं है, I T I job दो हज़ार इक्कीस डॉट इन पे जाओगे तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। Honda car Indian private limited company द्वारा केंपस प्लेसमेंट का आयोजन किया जा रहा है। ट्रेनिंग बेसिस पे टू इयर्स के लिए सिलेक्शन किया जाना है आपका। जॉब लोकेशन आपकी अलवर राजस्थान टपूकड़ा के अंदर, टपूकड़ा अलवर राजस्थान में रहने वाली है। सैलरी सेक्टर की बात करते हैं, बारह हज़ार छः सौ से लेकर लगभग आपको सैलरी है वो चौबीस हज़ार पाँच सौ रुपये तक प्रति महीना रहने वाली है। डॉक्यूमेंट की हम बात करते हैं, दसवीं की मार्कशीट, आईटीआई मार्कशीट सभी साथ में जरूर लेकर जाएँ, लेकिन आईटीआई पास होना जरूरी है। योग्यता देख सकते हो, क्वालिफिकेशन योग्यता आईटीआई पास कौन कौन सी ट्रेड वो भी मैं आपको बता देता हूँ। Fitter, turner, motor mechanical, mechanical, welder, painter, tool and die maker, plastic processing operator, machinist, tractor mechanical, automobile, diesel mechanical के ट्रेड के जाएंगे। बाकी नोटिफिकेशन में रीड करना है, नोटिफिकेशन में जो भी ट्रेड दे रखी है वो कैंडिडेट जा सकते हैं। पास आउट हम बात करते हैं दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार बीस, दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बाईस के स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर पाएंगे। लास्ट फोर ईयर्स के एक्सपीरियंस की कोई ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल फ्रेश स्टूडेंट भी यहाँ पे पार्टिसिपेट कर पाएंगे। आयु सीमा अठारह से पच्चीस वर्ष ही है, अठारह से चौबीस नहीं है, ध्यान रखें। पहले अठारह से चौबीस बच्चों लोगों को लिया जाता था, लेकिन अभी अठारह से लेकर ट्वेंटी फाइव ईयर्स के बीच जो भी कैंडिडेट है वो पार्टिसिपेट कर पाएंगे। बेनिफिट्स में आपको canteen, uniform, safety shoes, P F, E S I, medical insurance, group insurance, ये सब कुछ आपको सुविधाओं के अंदर देखने को मिल जाएगा। ये बहुत ही बड़ा प्लांट है, सभी सुविधाएं उपलब्ध रहेगी। डॉक्यूमेंट आप साथ में सभी साथ में जरूर लेकर जाएं। कोविड वैक्सीन सर्टिफिकेट आपके पास होना अनिवार्य है। कम से कम पाँच passport size colour photo, bank passbook, resume, Aadhaar card, PAN card, इनकी फोटो ओरिजिनल सभी डॉक्यूमेंट के साथ आप जाएँ। सिलेक्ट प्रोसेस वही रहेगा, आपका रिटन टेस्ट होगा और इंटरव्यू रहेगा। इंटरव्यू रहेगा, रिटन टेस्ट पास करोगे उनका इंटरव्यू लिया जाएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं इंटरव्यू एड्रेस की, तो government I T Mangla city, Karwara road, Jaipur, Rajasthan में ये कंपनी केंपस प्लेसमेंट लगा रही है। इस कॉलेज के अंदर आपको जाना है, इसका नोटिफिकेशन भी दिया जाएगा।
तेरह जनवरी को ये केंपस प्लेसमेंट का आयोजन किया जा रहा है। जिन बच्चों को जॉब की आवश्यकता है वो जल्दी से जाकर इंटरव्यू दे सकते हैं। नोटिफिकेशन यहाँ पे पढ़ सकते हो, नोटिफिकेशन भी दे रखा है। I hope की वीडियो आपको अच्छा लगा, वीडियो से वीडियो शेयर करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ग्यारह बजे से कंपनी आना कॉलेज के अंदर स्टार्ट हो जाएगी। संपूर्ण जानकारी इसके अंदर दे रखी है, आप रीड करें।